सो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। जैसे आपको पता रहेगा एक्सक्रीटरी सिस्टम बहुत ही सारे हैं, जिसमें जीआईटी भी इन्वॉल्व है, जिसमें स्किन भी इन्वॉल्व है, जिसमें सबसे मेन जो एक्सक्रीटरी सिस्टम जो इन्वॉल्व है वो है अपना renal system, that is kidney. कि बाकी, बाकी सब देखोगे कि जीआईटी होगा तो फीसेस के थ्रू एक्सक्रीट हो रहा है, स्किन रहेगा तो वाटर और दूसरे जो इलेक्ट्रोलाइट्स है वो स्किन के थ्रू एक्सक्रीट हो रहे हैं, बट इन सब का एक लिमिट है। तो सबसे मैक्सिमम क्वांटिटी में जो एक्सक्रीशन हमारे बॉडी से जो वेस्ट प्रोडक्ट बाहर जा रहा है और होम्योस्टैसिस जो मेंटेन कर रहा है, that is nothing but renal system करती है। तो RENAL SYSTEM में हम सबसे पहले देखेंगे किडनी के बारे में। अगर किडनी का हम लॉन्जिट्यूडिनल सेक्शन लेते हैं तो इस तरह से वो दिखेगा। अगर हम इसका बाहर का पार्ट देखेंगे तो ये बाहर का पार्ट है कॉर्टेक्स, हम इसे बोलेंगे कॉर्टेक्स। और जो अंदर वाला पार्ट है वो है मेड्यूला। अगर मेड्यूला को अगर ठीक से देखें तो बहुत सारे हिस्सों में डिवाइडेड है। जो उल्टा ट्रायंगल आपको जो दिख रहा है यहाँ पे, इसे हम क्या बोलेंगे, क्योंकि ये मेड्यूला में है, इसे हम बोलेंगे मेड्यूलरी पिरामिड। मेड्यूलरी पिरामिड से आपको ये जो स्ट्रक्चर जो अंदर की तरफ आते हुए दिख रहा है, it is nothing but minor calyx. Minus minor calyx ये दोनों मर्ज होके क्या बनाएँगे, मेजर कलाइक्स। और मेजर कलाइक्स से आप देखोगे कि रीनल साइनस के थ्रू आपका urine यूरेटर के थ्रू यूरिनरी ब्लैडर की तरफ जाएगा। तो ये हो गया आपका लॉन्जिट्यूडिनल सेक्शन ऑफ किडनी। इसी पार्ट को अगर हम जूम करें इस पार्ट को, तो आपको आपका structural and functional unit of kidney दिखेगा, that is nothing but nephron. तो आइए चलो स्ट्रक्चर ऑफ नेफ्रॉन के बारे में पढ़ते हैं। अगर आप नेफ्रॉन को देखोगे तो ये थ्री डी स्ट्रक्चर है उसका। अगर इस थ्री डी स्ट्रक्चर को हम एक्सप्लेन करें तो नेफ्रॉन ये दो हिस्सों में डिवाइडेड है। सबसे पहला that is nothing but renal corpuscle, और दूसरा जो ट्यूब्यूलर पोर्शन है वो है, इसे हम बोलेंगे रीनल ट्यूब्यूल। रीनल कॉर्पस्कल जो है, अगर आप देखोगे तो ये जो कप लाइक जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसे हम क्या बोलेंगे, बाउमैन्स कैप्सूल। और इसी बाउमैन्स कैप्सूल के अंदर आप देखोगे कि एक कैपिलरी लाइक स्ट्रक्चर है, यहां से जो आ रहा है वो है अफरेंट आर्टेरियोल।
Afferent arteriole. Afferent arteriole आएगा, एक कैपिलरी टफ्ट बनाएगा और निकलेगा किस के फॉर्म में? ईफरेंट के फॉर्म में, ईफरेंट आर्टेरियोल। और ये जो कैपिलरी टफ्ट है इसे हम बोलते हैं ग्लोमेरुलस। सो ये ओवरऑल हमारा हुआ रीनल कॉर्पस्कल, जिसे मालपीजियन कॉर्पस्कल भी बोला जाता है। जो बचा हुआ हिस्सा है that is nothing but tubular portion, इसे भी हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला जो आपको राउंड स्ट्रक्चर दिख रहा है जो कि प्रॉक्सिमल है, जो कि नजदीक है रीनल कॉर्पस्कल के, उसे हम बोलते हैं PCT, that is nothing but proximal convoluted tubule. और जो दूसरा जो यहां पे आपको जो राउंड स्ट्रक्चर ऐसे दिख रहा है जो कि ट्विस्ट कर रहा है, that is nothing but DCT, distal convoluting tubule. और बीच में जो आपको ये जो टर्न दिख रहा है ये हेयरपिन टर्न है यहां पे, और ये पूरा जो स्ट्रक्चर है that is nothing but loop of Henle. और ये loop of Henle is divided into descending, जो नीचे जाने वाला पोर्शन, और असेंडिंग। अगर डिसेंडिंग आप देखोगे तो ये एक थिक पोर्शन है और ये एक थिन पोर्शन है। सो डिसेंडिंग फिर से डिवाइड हो जाता है थिक और थिन सेगमेंट में। यहां पे भी देखोगे तो ये है थिन और ये है थिक। अगर आप माइंड मैप्स के थ्रू देखोगे, इसके नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे कि नेफ्रॉन जैसे हमने देखा, नेफ्रॉन ये डिवाइड किया है रीनल कॉर्पस्कल में और ट्यूबुलर पोर्शन में। रीनल कॉर्पस्कल को हम देखें तो ये फिर से डिवाइड हो जाता है बोमेन्स कैप्सूल में और ग्लोमेरुलस में। और ट्यूबुलर पोर्शन देखें तो जैसे हमने बोला कि फर्स्ट जो प्रॉक्सिमल राउंड स्ट्रक्चर है वो है पीसीटी, और बीच में जो लूप बन रहा है हेयरपिन बेंड के साथ वो है लूप ऑफ हेनली, और लास्ट में जो टर्न लिया है वो है DCT, that is distal convoluting tubule. फिर से लूप ऑफ हेनली, जैसे मैंने बोला कि नीचे डिसेंडिंग लिम्ब, हेयरपिन बेंड और असेंडिंग लिम्ब, और डिसेंडिंग लिम्ब फिर से डिवाइडेड है थिक और थिन में, और फिर से थिन और थिक में असेंडिंग। तो ये ओवरऑल स्ट्रक्चर हो गया नेफ्रॉन का। नेक्स्ट हम देखेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि इस लेक्चर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो है urine formation. So urine formation अगर हम देखें तो इंट्रोडक्शन में अगर urine formation बोले, urine formation ये जो प्रोसेस है that is nothing but blood cleansing process, blood को साफ करने वाली ये प्रोसेस है। अगर आप देखोगे तो दिन में एक से डेढ़ लीटर इतना urine फॉर्म होता है पर डे, एक से डेढ़ लीटर इतना urine फॉर्म होगा पर डे। तो ये urine formation में कौन से कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व है, आइए जानते हैं। सबसे पहले इवेंट्स ऑफ urine formation में देखेंगे तो यहां से क्या आ रहा है, आर्टेरियल ब्लड कौन लेके आ रहा है, जैसे हमने पढ़ा ये अफरेंट आर्टेरियोल लेके आ रही है आर्टेरियल ब्लड को। कहां पे जाएगा ये? ग्लोमेरुलस में जाएगा। यहीं पे आपकी फर्स्ट प्रोसेस होगी जिसे हम क्या बोलोगे, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। यहां पे आपकी फर्स्ट प्रोसेस हो रही है वो है फिल्ट्रेशन, फर्स्ट प्रोसेस। ऐसे तीन प्रोसेसेस है, ऐसे तीन इवेंट्स है जो कि urine formation में, जो कि एंड में आपका 1 टू 1.5 लीटर urine per day इतना फॉर्म होगा। तो आइए जानते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन के बारे में। अगर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन देखें तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन, उसके डेफिनेशन को देखें तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन है क्या। अगर आप इसे डिफाइन करेंगे तो ऐसा है कि जब ब्लड आएगा, so it is the process by which the blood is filtered out when it passes through the glomerulus by the filtration membrane. So it is the process by which the blood is filtered out in the Bowman's capsule by the filtration membrane. So आइए जानते हैं filtration membrane के बारे में। So filtration membrane किससे बनती है? So filtration membrane तीन चीजों से बनती है। सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो ऐसे एंडोथीलियल सेल्स होते हैं ग्लोमेरुलर कैपिलरी मेम्ब्रेन्स के, और ये एंडोथीलियल सेल अगर आप देखोगे तो ये है बेसमेंट मेम्ब्रेन पर। तो ये जो एंडोथीलियल सेल है ये आपका फर्स्ट लेयर बनाता है फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन का, एंडोथीलियल सेल। इसके बीच में आप अगर देखोगे तो कुछ पोर्स है, कुछ जगह है, इसे बोलते हैं फिल्ट्रेशन पोर्स, या इसे फेनेस्ट्रा भी बोला जाता है। दूसरा अगर देखें, यही एंडोथीलियल सेल्स ये किसके ऊपर है? बेसमेंट मेम्ब्रेन पर। और बीच में हमने क्या बोला, यहां पे है visceral layer of Bowman's capsule जो कि बेसमेंट मेम्ब्रेन पर ही है। यहां पे आपको ऐसे टाइप के सेल्स दिखेंगे, इन सेल्स को बोला जाता है पोडोसाइट्स। पोडोसाइट्स क्यों बोला जाता है? क्योंकि यहां पे फीट लाइक साइटोप्लाज्मिक एक्सटेंशन है जिसे पेडिकल्स भी बोलते हैं, और इनके बीच में ये जो पोर्स है इसे बोलते हैं स्लिट पोर। सो ब्लड आएगा ग्लोमेरुलर कैपिलरी में, यहां से वो फिल्टर होके बोमेन्स कैप्सूल के अंदर एंटर करेगा। सो ये तीनों लेयर, जिसमें सबसे पहले है एंडोथीलियल लेयर, उसके बाद ये दोनों बेसमेंट मेम्ब्रेन फ्यूज हो जाती है और सेकेंड लेयर बनाती है that is basement membrane layer, और थर्ड जो लेयर है it is the layer of visceral layers of Bowman's capsule, जिसमें कि आप पोडोसाइट देखते हैं। सो आप जब भी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन के बारे में लिखेंगे तो पहले आपको इंट्रो देना है, डिफाइन करना है उसे। सेकेंड जो पॉइंट लिखोगे आप फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन के बारे में लिख सकते हो। तो इसके तीन लेयर में फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन ये बनता है। नेक्स्ट प्रोसेस, तो प्रोसेस के बारे में एक छोटा सा पैराग्राफ आप लिख सकते हो। प्रोसेस क्या है, तो ब्लड आ रहा है, तो the blood is entering the glomerulus and it is passing out by the efferent arteriole and the glomerular filtrate is formed in the Bowman's capsule. ये है उसका ओवरऑल प्रोसेस। अगर नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट इसको देखें तो ये फोर्थ पॉइंट आप देख सकते हो, ये क्या है, जीएफआर। जीएफआर का फुल फॉर्म क्या है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन और क्या है, rate. So glomerular filtration rate. So अगर आप ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को डिफाइन करेंगे तो रेट मतलब क्या, मतलब किसी ना किसी टाइम के रिलेशन में है वो। So it is the amount of filtrate form in the Bowman's capsule from all the nephron of both the kidney in a unit, in a, in per unit time. So अगर आप देखोगे तो 125 ml पर मिनट इतना जीएफआर है, इतना ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट है। सो अगर पर डे के हिसाब से अगर कैलकुलेट करें तो कितना होगा, कोई बता सकता है? So it is 180 litre per day, इतना ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट फॉर्म हो रहा है। और हमने इंट्रोडक्शन में क्या बोला था कि 1 से 1.5 लीटर इतना ही यूरिन फॉर्म हो रहा है। तो स-, देखिए 180 लीटर पर डे और किधर 1 टू 1.5 लीटर पर डे, तो इन दोनों के बीच में क्या हो रहा है, तो इन दोनों के बीच में अपनी सेकेंड प्रोसेस हो रही है, that is nothing but reabsorption. तो ये जो सेकेंड प्रोसेस है, ये जो सेकेंड प्रोसेस है, इसे हम क्या बोलेंगे, ट्यूब्यूलर, क्योंकि ये ट्यूब्यूल में हो रही है इसलिए हम बोलेंगे ट्यूब्यूलर। और क्या हो रहा है, रीएब्जॉर्प्शन। तो फर्स्ट प्रोसेस हमने पढ़ा, ब्लड आया, फिल्ट्रेशन हुआ, फिल्ट्रेशन होके जैसे ही ब्लड नीचे आता है 180 लीटर पर डे इतना फिल्ट्रेट यहाँ पे फॉर्म होगा सारे ही नेफ्रॉन में, दोनों ही किडनी के। जब ब्लड आगे आ रहा है, जब ये फिल्ट्रेट आगे आ रहा है, तब क्या हो रहा है उसका फिर से ट्यूब्यूल से इसी कैपिलरी में रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है। तो आइए जानते हैं ट्यूब्यूलर रीएब्जॉर्प्शन कैसे होता है। सो ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन सेकेंड ही पॉइंट का बी पॉइंट है ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन। अगर इसको इंट्रो या डिफाइन करें तो क्या होगा, ये भी एक प्रोसेस ही है, simple. So tubular reabsorption is nothing but a process in which the water and other substance are reabsorbed from the tubule to the capillary. So इसको ये डिफाइन करें, ये भी एक प्रोसेस ही है, राइट।
मैकेनिज्म, अगर इसके मैकेनिज्म को देखें तो दो चीजों में डिवाइडेड है, one is active and other is passive. अगर एक्टिव एंड पैसिव ये वर्ड का अगर मीनिंग आपको सबको पता रहेगा, किसी ने मुझे धक्का दिया और मैं अगर मेरी पोजीशन चेंज हो गई तो ये हुआ पैसिव, उसमें मेरी कोई एनर्जी नहीं गई। अगर हम सेल की भाषा में बात करें, अगर एटीपी यूज होता है तब मैं उसे बोलता हूँ एक्टिव, अगर एटीपी एनर्जी यूज नहीं हुई तो उसे मैं बोलता हूँ पैसिव। वही चीजें हैं। मैकेनिज्म अगर देखें तो दो मैकेनिज्म ऑफ रीएब्जॉर्प्शन है, एक एक्टिव और एक पैसिव। एक्टिव को अगर हम वर्ड अगर टेक्निकल टर्म्स देखें, एक्टिव is reabsorption या movement of molecules against the electrochemical gradient. Electrochemical gradient के अगेंस्ट अगर मॉलिक्यूल जा रहा है मैं उसे एक्टिव रीएब्जॉर्प्शन बोलूँगा। अगर वो इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट के डायरेक्शन में जा रहा है तो मैं उसे पैसिव बोलूँगा। तो ऐसे कौन से मॉलिक्यूल्स है जो कि एक्टिवली रीएब्जॉर्ब हो रहे हैं और ऐसे कौन से मॉलिक्यूल है जो कि पैसिवली रीएब्जॉर्ब हो रहे हैं। तो अगर एक्टिव में देखें तो सबसे पहले आप देखोगे sodium, potassium, calcium, phosphate, sulphate, bicarbonate, glucose, amino acid, uric acid, बहुत सारे ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जो कि एक्टिवली रीएब्जॉर्ब हो रहे हैं। पैसिवली कौन है? तो पैसिवली इजी है लर्न करना, तीन ही मॉलिक्यूल अगर आपको दिखेंगे, ये क्लोराइड, यूरिया और वाटर। सो फर्स्ट हमने डिफाइन कर दिया, दूसरा मैकेनिज्म कैसे होता है। तो कैसे होता है? एक्टिव एंड पैसिवली होता है। रूट और साइट, इन दोनों में फर्क क्या है? रूट मतलब कैसे, दो सेल के बीच में से जाएगा या सेल के थ्रू जाएगा। साइट मतलब जैसे हमने बोला कि पीसीटी है, लूप ऑफ हेनली है, डीसीटी है, कहाँ पे, तो ये हुआ साइट। तो रूट के बारे में देखेंगे तो कैसे जाएगा, तो it is transcellular या पैरासेल्यूलर। हम नेक्स्ट स्लाइड में इसके अच्छी तरह से पढ़ते हैं कि रूट एक्चुअली है कैसा। सो ये ओवरऑल स्ट्रक्चर है, जैसे हमने ये देखा था थ्री डी स्ट्रक्चर। अगर मैं इसी पार्ट को, इसी पार्ट को ऐसे जूम करूँ तो आपको ये दिखेगा, ये ट्यूब्यूलर लूमेन है, ये उसके सेल्स है, ये बीच में इसकी स्पेस है, इंटरसेल्यूलर स्पेस है, और उसके बाद है कैपिलरी। अगर मॉलिक्यूल दो सेल के बीच में से जाता है और कैपिलरी में एंटर करता है तो मैं इसे क्या बोलूँगा? Paracellular movement, parallel to the cell, paracellular. अगर मॉलिक्यूल सेल के थ्रू जाता है और वो एंटर करता है कैपिलरी को, तो इसे मैं क्या बोल रहा हूँ? ट्रांससेल्यूलर।
So paracellular and transcellular. So अगर आप देख सकते हो तो रूट में दोनों है, ट्रांससेल्यूलर एंड पैरासेल्यूलर। तो रूट क्लियर है आपका। तो नेक्स्ट चाहते हैं साइट कि कहां पे, तो हमने साइट कौन सी कौन सी देखी, तो उसमें है पीसीटी, लूप ऑफ हेनली, डीसीटी और लास्ट में है कलेक्टिंग डक्ट। तो पीसीटी में कौन से कौन से ऐसे मॉलिक्यूल्स है जो कि रीएब्सॉर्ब हो रहे हैं। सबसे पहले पीसीटी में site of reabsorption calcium, bicarbonate, chloride, water, glucose, amino acids, sodium, potassium, ये सारे के सारे ही पीसीटी में, मतलब ये इनकी साइट है, इस साइट पर ज्यादा रीएब्सॉर्ब हो रहा है। सेकेंड, लूप ऑफ हेनली के बारे में अगर देखें, लूप ऑफ हेनली में सिर्फ दो ही है, sodium chloride, NaCl। Third, DCT, sodium, calcium, bicarbonate, water. और लास्ट में अगर कलेक्टिंग डक्ट में देखें तो सोडियम, वाटर एंड यूरिया, ये सारे के सारे साइट हो गए। तो इस चार पॉइंट के अंडर हम आपके second point that is tubular reabsorption को, इसी रीएब्जॉर्प्शन की वजह से जो हमने देखा था कि जीएफआर अगर 180 लीटर पर डे है तो भी urine कितना फॉर्म हो रहा है, 1 टू 1.5 लीटर। इसी रीएब्जॉर्प्शन, क्योंकि ऑलमोस्ट जो भी इसेंशियल थिंग है जिसमें ग्लूकोज आएगा, अमाइनो एसिड आएगा, विटामिन आएंगे, ये सारे के सारे रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं, ये urine में जाने नहीं चाहिए। ओके, तो ये हो गया आपका ट्यूबुलर रीएब्जॉर्ब जिसको हमने चार पॉइंट के अंदर पढ़ा। यह हो गया रूट जिसे हमने किया। Third point and the last, जिसके बाद आपका urine formation का पूरा ये जो चैप्टर है क्लियर हो जाएगा। सो, जैसे हमने देखा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन से फिल्ट्रेशन हुआ, नीचे आ गया, उसके बाद रीएब्जॉर्प्शन हो गया। तो हमारी जो थर्ड प्रोसेस थी तो कि इधर बच गई, फिर से कैपिलरी से ट्यूब्यूल उल्टा डायरेक्शन, जो रीएब्जॉर्प्शन का डायरेक्शन है उसका उल्टा डायरेक्शन, इसलिए मैं क्या बोलता हूं सीक्रीशन। तो जो थर्ड प्रोसेस है वो उससे मैं बोलूंगा ट्यूब्यूलर सीक्रेशन। बहुत सारे स्टूडेंट्स इन दोनों स्टेप्स को उल्टा कर देते हैं। तो हमेशा ये याद रखना, अगर ट्यूब्यूल से कैपिलरी तरफ जाएगा तो उसे हम बोलेंगे रीएब्जॉर्प्शन। फिर से मैं ले रहा हूं, मेरी चीज मैं ले रहा हूं। और सीक्रेशन क्या, जो अनवांटेड चीजें हैं, ज्यादा यूरिया, यूरिक एसिड, अमोनिया मैं फिर से दे रहा हूं, जिसमें पोटेशियम भी आता है। सो हम सीक्रेशन के बारे में अगर देखें तो ये ही सीक्रेशन की स्लाइड। जैसे मैंने अभी बोलते बोलते ही डिफाइन किया कि ये भी एक प्रोसेस ही है। So tubular secretion is a process in which the molecule enter back to the tubule from the capillary. इसमें कौन से कौन से मॉलिक्यूल हो गए? अनवांटेड मॉलिक्यूल्स, जिसमें अमोनिया है, यूरिया है, यूरिक एसिड है, पोटेशियम होगा। सो आइए जानते हैं कौन से कौन से ऐसे सब्सटेंस है जो कि सिक्रीट होते हैं। पोटेशियम कौन से कौन से साइट पर, तो पीटीसी, डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट। अमोनिया देखे तो PCT, that is proximal convoluted tubule. Hydrogen ions देखे तो पीसीटी और डीसीटी दोनों ही इस में वो सिक्रीट हो गए। यूरिया को अगर देखे तो लूप ऑफ हेनली बस। सो ये आपका ये urine formation का जो चैप्टर है जिसे हम इवेंट्स, तीन इवेंट्स में पढ़ा। सबसे पहले अगर हम समरी करें इसकी, हमने लॉन्जिट्यूडिनल सेक्शन ऑफ किडनी देखा, हमने नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा। अगर हम urine formation को देखें तो उसमें हमने इंट्रोडक्शन में क्या पढ़ा, it is nothing but blood cleansing mechanism है। कितना urine फॉर्म हो रहा है तो 1 टू 1.5 लीटर इतना urine फॉर्म हो रहा है। इवेंट्स देखें तो कौन से प्रोसेसेस है, तो तीन मुख्य प्रोसेस है। सबसे पहले ब्लड आएगा किधर, ग्लोमेरुलस में, और उधर क्या हो रहा है, फिल्ट्रेशन हो रहा है, तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। दूसरा फिल्ट्रेशन बॉमन्स कैप्सूल से ट्यूब्यूल के पीसीटी के तरफ जा रहा है, पीसीटी के होते हुए लूप ऑफ हेनली जब ये ट्रैवल करता है वहां पे फिर से जो भी मेरे वांटेड चीज है, इसमें ग्लूकोज हो, अमाइनो एसिड्स हो, विटामिन हो, जो भी चीजें जो मुझे चाहिए मैं फिर से रीएब्जॉर्ब कर लूंगा। और सारी चीजें रीएब्जॉर्ब हो गई और जो अनवांटेड चीजें और बची हुई है जिसमें urea, ammonia, potassium, hydrogen ion जो एक्स्ट्रा है वो सब बचते हैं, तो मैं इसे सीक्रेट कर दूंगा। और ये तीनों ही प्रोसेस मिलके आपका urine formation को कंप्लीट करता है। सो आप बोल सकते हो इससे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ अगर हम जाएंगे तो next topic is urine concentration. आप बोल सकते कि यार दादा कि ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन में यूरिया फिर से क्यों रीएब्जॉर्ब हो रहा है, यूरिया तो अनवांटेड, सो रीएब्जॉर्ब क्यों हो रहा है? तो वही चीज है, यूरिया क्यों रीएब्जॉर्ब हो रहा है ये आपको समझ में आएगा urine concentration वाले चैप्टर में। Thank you.